तो माय सुपर इंग्लिश क्लास में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए जो लेकर आया हूँ Mary Shelley के इम्पोर्टेंट नोट्स लेकर आया हूँ। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि आपका एप्रिसिएशन बहुत ज़रूरी है मेरे को और भी नोट्स बनाने के लिए। तो जो भी ए, हमारे कैंडिडेट्स जो अगर ntanet की तैयारी कर रहे हैं, कोई state level SET की तैयारी कर रहे हैं, या कोई भी PGT English की तैयारी कर रहे हैं, चाहे किसी स्टेट का हो, चाहे KVS का हो या NVS का हो, तो ये सारे नोट्स आपको ज़रूर फ़ायदेमंद होंगे। तो चलो बिना वक्त गंवाए हम लोग शुरू करते हैं। अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना जो एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है। तो English literature के नोट्स है, चलिए देखते हैं। Mary Shelley, तो इनका जन्म कब हुआ था और इनकी मृत्यु कब हुई थी? तो she was born on thirty August 1797 और she was died on first Feb 1851, ठीक है। तो इसको आप लर्न कर लीजिए, थोड़ा ध्यान में रखिएगा। romantic age की ये राइटर है और ये सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध थी। चलिए अब मैं आगे बढ़ता हूँ, उस, उसमें बताऊँगा कि एक मिनट, इनका जो, चलो पहले ये देख लेते हैं। एक ये उनका वर्क था वॉलपेरगा, वॉलपेरगा उनका एक वर्क था, the life and adventures of Castro Castruccio. तो ये लाइफ और एडवेंचर ऑफ कैस्ट्रूसियो का जो है वर्क है वॉलपेरगा। और प्रिंस ऑफ ल्यूका, तो प्रिंस ऑफ ल्यूका भी था ये। तो एक्चुअली पूरा ये नॉवल में लिखा हुआ है फ्रंट में। और 1823 में ये बुक आई थी उनकी, हिस्टोरिकल नॉवल है और set amongst the wars of the Guelphs and Ghibellines, ठीक है। तो ये एक उनका वर्क है, इसको आप देख लीजिएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट वर्क उनका ये है, in which Mary Shelley novel the story of Victor Victor Frankenstein, Frankenstein जो है Victor Frankenstein a young scientist था और who creates a sapient creature in an unorthodox scientific experiment. तो ये किस नॉवल से रिलेटेड था? तो ये नॉवल था उनका फ्रैंकेंस्टीन, जो उनका नॉवल था। और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट नॉवल है, मान के चलो कि इससे आपको क्वेश्चन आ सकता है इस नॉवल के बारे में। तो इसका और भी नाम है द मॉडर्न प्रोमेथस, उसका और नाम है ये। 1818 में पब्लिश हुआ था और ये गोथिक नॉवल में आता है। गोथिक नॉवल मतलब कि एक तो साइंस फिक्शन भी आ जाते हैं उसमें, और उसके अलावा जिसमें टेरर हो, डर हो, और क्या बोलना चाहिए, भूत प्रेत से रिलेटेड हो, तो वो सारे नॉवल जो है गोथिक नॉवल कहलाता है, ठीक है। हॉरर, हॉरर मूवीज़ वगैरह जो बनती है, हॉरर जो बुक्स, उपन्यास, तो ये गोथिक नॉवल है, ठीक है। तो याद रखिएगा, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट ये बुक है इनकी, ठीक है।
फिर है the fortunes of Perkin Warbeck, a romance in is an 1830 में ये लिखा है और हिस्टोरिकल नॉवल है by Mary Shelley about the life of Perkin Warbeck. Perkin life Warbeck के लाइफ के बारे में ये हिस्टोरिकल नॉवल है, the fortunes of Perkin Warbeck, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं द लास्ट मैन, ठीक है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट उनका नॉवल है और ये जो है ना एपो, एपोकैलिप्टिक नॉवल है, एपोकैलिप्टिक नॉवल, ठीक है, द लास्ट मैन। तो एपोकैलिप्टिक नॉवल का मतलब ये होता है कि किसी भी तरीके का डिस्क्रिप्शन, जैसे महामारी अभी फैली हुई है तो उसके बारे में हो, या कोई भूत प्रेत हो, या बर्बादी, मतलब किसी भी तरह की आग लग गई है भयंकर पूरे शहर में, मतलब उससे वैसा कुछ। द लास्ट मैन जो था 1826 में आई थी। तो डिस्टोपियन साइंस, ठीक है, डिस्टोपियन साइंस फिक्शन नॉवल है। तो डिस्टोपियन में जो मैंने देखा तो वही है, मतलब कुल मिला के बर्बादी जो बोलना चाहिए उससे रिलेटेड और साइंस फिक्शन है। तो which was the first publish in 1826। The book describes a future earth at the time of the late twenty first century ravaged by a new pandemic of the bubonic plague, देखो बीमारी फैल गई, which quickly sweeps across the world, जो कि एकदम से पूरे वर्ल्ड में फैल गई थी, तो उसके बारे में है या कोई भी उससे रिलेटेड ही है। द लास्ट मैन याद रखिएगा आप, 1826 में ये आई थी Mary Shelley की नॉवल, जो कि एपोकैलिप्टिक नॉवल है, याद रखना। अपन ने इसके पहले गोथिक नॉवल भी देख लिए एक। फिर है Lodore. Lodore it is also published under the title the beautiful widow, is the penultimate novel, penultimate novel है ये, और जो कि पब्लिश हुआ था 1835 में। तो लोडोरे, ठीक है, इन लोडोरे एक्चुअली इसमें होता क्या है कि Shelley focused her theme of power and responsibility on the microcosms of the family, जो घर में जो कीड़े मकोड़े घर के परिवार के साथ उसके बारे में है ये। The central story follows the fortunes of the wife and daughter of the title character Lord Lodore. उसकी जो है वाइफ और उसकी पत्नी के बारे में एक्चुअली ये स्टोरी है, लोडोरे, ठीक है। तो ये पेन्यूल्टीमेट, पेन्यूल्टीमेट नॉवल है जो कि 1835 में ये पब्लिश हुआ था। तो ये भी उनका एक इम्पोर्टेंट वर्क है, इसको भी हम पढ़ सकते हैं।
फिर है फाल्कनर। फाल्कनर भी ये भी जो है ना वही, अभी हमने क्या देखा पेन्यूल्टीमेट, पेन्यूल्टीमेट नॉवल ना, ये भी उसी तरह का ये नॉवल है फॉल्कनर, जो कि 1835 में आया था, और ये जो है 1835 में आया था, ये 1837 में आया Faulkner. As a six year old orphan, है ना, छः साल की अनाथ Elizabeth Rabe prevents Rupert Faulkner from the committing suicide, suicide करने से बचाती है किसको, रूपर्ट फॉकनर को। कौन, एलिजाबेथ रेबे। और फॉकनर देन एडॉप्ट्स हर, और फॉकनर जो इसके बाद उसको एडॉप्ट कर लेता है एंड ब्रिंग्स कर लेती है and brings her up to be a model of virtue, और बाद में जो है उसको अपनी किस्मत का जो बोलना चाहिए एक मॉडल बना देती है, मतलब कुछ आगे और कहानी है उसमें। तो फॉकनर जो है ये आई थी 1837 में, और ये भी जो है किस तरह की नॉवल है, पेनल्टीमेट, पेनल्टीमेट नॉवल है ये भी। लोडे, लोडोरे और ये फॉकनर, ये दोनों उसी तरह की नॉवल है, पेनल्टीमेट। फिर है मैथिल्डा आई थी। Mathilda is the second long work of the fiction, दूसरे नंबर का उनका वर्क था ये, फिक्शन है। फर्स्ट पब्लिश पोस्ट्यूमोसली, मतलब उनके मृत्यु के उपरांत ये पब्लिश हुई थी 1959 में। It deals with the common romantic themes of the incest and suicide. The narrative deals with the father's incestuous love for her daughter. ठीक है, तो मैथिल्डा है एक, इतना ही है भैया। एक चीज़ याद रखिएगा, आपको लगता है यार इतना सारा कैसे मैं याद रखूँगा, मेरे को तो समझ में नहीं आता कि मैं याद कैसे रखूँ। तो मैं आपको एक ही चीज़ बोल रहा हूँ कि याद सब कुछ आता है, आप बस एक तरफ से पूरे वीडियो जो है ना सब सभी के देखना चाहिए जिनका अपना में इंटरेस्ट आए और जो अच्छा लगे कि यार हाँ ये सही जानकारी, तो उसको एक एक करके स्किप करके मत देखो, आराम से देख लो, एक एक करके चीज़ें पढ़ लो या देख लो या सुन लो सामने वाले को, सामने वाले ने मेहनत करके बनाया है तो, तो अपने को ऐसा पूरा देख लो। तो ज़रूर भाई इसमें से एक आध क्वेश्चन फंस गया तो अपना काम हो जाता है, आपकी भी मेहनत सफल, मेरी भी मेहनत सफल। तो मेरे दोस्तों कमेंट करना मत भूलना प्लीज़, और शेयर ज़रूर करो, ठीक है। Okay bye, thank you, next video मुलाकात करते हैं।